हेलो स्टुडेंट्स कैसे ही आप सभी तोमर सर क्लासिस यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है इस यूटूब चैनल में हम आपको डेली जानकारी देते हैं नए कोर्सिस के बारे में जिससे आपका knowledge updated हो और जब आप बहुत सारी चीजें जानने लगते हैं समझने लगते हैं बहुत सारी information आप ग्यादर कर लेते हैं चाहे वह offline माध्यम से हो चाहे वह online माध्यम से हो उसके बाद आप सही decision ले सकते हैं कि आपको किस carrier को बनाना है आपको किस तरीके से carrier में आगे बढ़ना है कौन सी line select करनी है कौन सा subject select करना है क्या आपको अच्छा लग रहा है किसमें आप अपना 100% दे सकते हैं ये सबसे बड़ी बात आपके लिए सामने open हो जाती है तो आज इसी के अंतरगत मैं आपको एक जानकारी देने वाला हूँ ADCHN कोर्स के बारे में तो इसकी भी जानकारी आपको होनी चाहिए तो वीडियो को लाच तक एक बार जरूर देख लिए ADCHN कोर्स Advanced Diplomant Computer Hardware and Networking ये Computer Hardware and Networking में क्या होता है आखर ये कोर्स किसके लिए है यदि आपका इंट्रेस्ट ना Computer Field में Software वाली लाइन में नहीं है मतलब कि आप Computer चलाने से ज़्यादा उसको सुधारने में इंट्रेस्ट रखते हैं आप Hardware का काम अच्छे तरीके से करना चाहते हैं और आपको थोड़ा बहुत बनता भी है आप आँगे चलके Hardware की Shop ओपन करना चाहते हैं आप किसी Hardware की Shop में काम करना चाहते हैं आपको Computer में बैट करके Software Programming इससे ज़्यादा Computer को Assemble करने Computer को आपस में Connect करने और Computer में कोई Problem को सुधारने में मजा आता है तो आपके लिए ये लाइन बहुत अच्छी होगी जिसे बोलते हैं Hardware and Networking जी हां Computer की Field दो कैटिगरी में आप Divide मान सकते हैं एक हो गया Software और एक हो गया Hardware जी हां एक हो गया Software और एक हो गया Hardware Software के अंतरगत आपने बहुत सारे Courses देखे हुए हैं इसी YouTube चैनल में DCA, PG, DCA, DCA, Digital Marketing इन सारे Courses में Software में ही Computer में Work करना होता है लेकिन ये जो Hardware का Cours है इसके अंतरगत Computer में Installation का कार्याता है Computer को Assemble करने का कार्याता है आपने अगर नया Computer लिया होगा तो आप किसी Hardware की Shop में गया होगे Computer जहां Sell होते हैं तो वहाँ पर उन्होंने आपको Computer का पूरा Configuration बतलाया होगा RAM इतनी, Hard Disk इतनी, Motherboard कौन सा और सारी चीजों को Assemble करके आप Computer लेकर के आए होगे तो यदि आप इसी लाइन में जाना चाहते हैं, खुद की Shop खोलना चाहते हैं, किसी ऐसी जगह काम करना चाहते हैं जहां पर की Computer का Hardware का काम होता है तो आपको ये कॉर्स कर लेना चाहिए जिसका नाम है ADCHN, Advanced Deployment Hardware and Networking इसके अंतरकत Computer Hardware के सबजेक्ट हैं और Networking के भी सबजेक्ट हैं Networking का मतलब ये होता है, बहुत सारे Colleges में आपने देखा होगा कि सारे Computer आपस में Connected हैं और सारे Students Lab में काम कर रहे हैं अगर किसी एक सिस्टम में कोई Project File या कोई भी Document Video शेयर की जाती है तो सारे Computer में Automatic Available हो जाती है एक Office का Data दूसरे Office में बड़े आराम से शेयर हो जाता है तो इस तरीके से Computer में Networking की जाती है तो Networking में भी यदि आप Certification चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये ADCHN का Diploma Course जरूर करना चाहिए अब ये ADCHN में क्या-क्या पढ़ाया जाता है उसके बारे में समझ लेते हैं Fundamental of Information Technology and Operating System तो एक Hardware Networking फील्ड में जाने के लिए Computer में Installation की सुरुआत करने के लिए आपको Operating System का Knowledge होना चाहिए जैसे Hardware का एक और Part आता है कि Windows इंस्टॉल करना Windows की CD लगा करके Computer को Format करना Windows 11 अभी चल रहा है उसको Install करना और जो है सारे Formatting करना ये सारी चीज़ें इसी के इंतरगत आती हैं तो आप जब ADCHN Diploma Course Medication लेते हैं तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें जिसमें पहला subject है Fundamental of Information Technology and Operating System के बारे में Complete जनकारी दी जाती है Basics of Electronic and Micro Processor चुकि आपको Hardware में काम करना है न आपको Motherboard सुधारना है आपको Computer को Assemble करना है तो Computer is an Electronic Device Computer is an Electronic Device है तो आपको Electronic और Micro Processor का Knowledge होना चाहिए PC Assembling and Trouble Suiting किस तरीके से Personal Computer के RAM, Hard Disk, Motherboard, SMPS इस Complete अलग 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 अगर Parts है उनको कैसे Assemble किया जाता है इसका भी subject किसमें है Computer Network कैसे Networking की जाती है Local Area Network, Wide Area Network, Metropolution Area Network किस तरीके से Networking की जाती है ये भी आपका किस के अंतरगत आता है Computer Network के के अंतरगत आता है Linux Administration इस Operating System के बारे में भी आपको समझना होगा Windows Server Administration तो ये सारे subjects जिनमें की Computer Hardware और Networking के बारे में सीखना होता है ये सारी चीजें आपको किसमें सिखाई जाती है इसी ADCHN कोर्स के अंतरगत इसमें आपको देख लीजे Certificate का Demo ये दिया गया है ये Certificate है Certificate का Demo आप देख लीजे इस तरीके का डिपलोमा आपको दिया जाएगा ये आप इस कोर्स को जॉइन करते हैं अब इस Certificate को verify करने के लिए इसमें जो आपका barcode दिया गया है उसे भी आप scan कर सकते हैं अपने mobile में किसी भी प्रकार के barcode वाले software को install करके अब इस कोर्स को जॉइन करने के लिए वीडियो के description में आईए और app डाउनलूट कीजे my computer course app app डाउनलूट करने के बाद आप आजाएए app के store tab में जी हाँ store tab में store tab में आने के बाद देख लीजे ADCHN course कुछ इस प्रकार से थंबलेन होगा इस course को जॉइन कर लीजे और हाँ आप यदि ये वीडियो देख रहे हैं तो जब आप app इंस्टॉल करेंगे वीडियो के description में आ करके तो आपको एक offer मिलेगा आपको एक discount coupon मिलेगा जस्ट इस course के नीचे जैसे ही उसे apply करेंगे fees automatic कम हो जाएगी इसके बाद course की आप payment कर सकते हैं net banking, phone पे, google पे credit card, debit card या किसी friend से भी आप payment करवा सकते हैं उसकी UPI डाल करके फिर वो जैसी payment accept करेगा payment successful हो जाएगी payment successful होने का इस तरीके का green symbol आपको green पूरा wallpaper दिखलाई देगा जिसमें payment successful आएगी इसके बाद जो course के वीडियो है वो सभी वीडियो अनलॉक हो जाएगे course की वीडियो अनलॉक हो जाएगे और आप उन वीडियो को access कर पाएगे देख पाएगे इसके बाद जो भी detail है आपकी जैसे आपका नाम father name, mother name, complete address pin code, city, state, photo, signature इस सारी चीज़ आपका chat option है वहाँ पर भेजना है जिसके अनुसार आपका diploma बनाया जाएगा chat option में आप अपनी कोई क्यों ही भी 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 बेज सकते हैं कोई भी problem आती है और उसके बाद आपका जो diploma है hardware and networking का वो email किया जाएगा आते हैं तो आप आज ही हमारे app जिसका नाम my computer course app है इससे hardware networking का course जोइन कर लीजे इसके लिए वीडियो के description में आ करके app download कर लीजे तो आपको यह वीडियो पशंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजे और वीडियो को अपने friends के साथ जरूर शेयर करिए जिनकों की hardware का course करना है और हमारे यूट्यूब चनल को subscribe जरूर कर लीजे क्योंकि और भी courses की जानकारी हम अमेज़ upload करते हैं मिलते हैं हम अगले वीडियो में